हेलो दोस्तों, welcome to Placify. आज की इस वीडियो में हम भारत की टॉप 5 एयरलाइंस की बात करने वाले हैं। हमने यह रैंकिंग एयरलाइंस के डोमेस्टिक मार्केट शेयर के आधार पर डिसाइड की है। तो चलिए देखते हैं आज 2020 में कौन सी 5 एयरलाइंस सबसे ऊपर है। इस लिस्ट में नंबर 5 पे है एयर एशिया इंडिया। इस एयरलाइन को कुछ ही साल पहले 28 मार्च 2013 में भारत में स्थापित किया गया था और इस एयरलाइन का ऑपरेशन 12 जून 2014 से शुरू किए गए थे। इस एयरलाइन का base Kempegowda international airport Bangalore में लोकेटेड है। आपकी जानकारी के लिए बता दें, air Asia Malaysia based Asia की सबसे बड़ी low cost airline service provider है और India में एयर एशिया इंडिया नाम से ऑपरेट करती है। यह एयरलाइन 7% मार्केट शेयर के साथ इस लिस्ट में 5वें नंबर पर है। नंबर 4 पे है गो एयर एयरलाइंस। इस एयरलाइन की शुरुआत इंडियन इंडस्ट्रियलिस्ट नुस्ली वादिया के बेटे जे वादिया ने 2005 में की थी। शुरुआती दिनों में इस एयरलाइन के पास केवल एक ही एयरक्राफ्ट था, लेकिन आज 2020 में इस एयरलाइन के पास 57 एयरक्राफ्ट्स है, जो कि भारत के 38 डेस्टिनेशंस पे ट्रैवल करते हैं। यह एयरलाइन 8.4% मार्केट शेयर के साथ India की चौथी सबसे बड़ी एयरलाइन सर्विस प्रोवाइडर है। इस एयरलाइन का हेडक्वार्टर मुंबई में स्थित है। इस लिस्ट में नंबर 3 पे है spicejet एयरलाइंस। spicejet की असली शुरुआत 2004 में अजय सिंह द्वारा एक low cost airline service provider के तौर पर हुई थी। यह एयरलाइन 13.3% मार्केट शेयर के साथ इस लिस्ट में तीसरे नंबर पर है। बता दें, इस एयरलाइन का हेडक्वार्टर हरियाणा के गुरुग्राम में स्थित है। यह एयरलाइन कुल मिला के 64 डेस्टिनेशंस पर जाती है, उनमें से 54 डोमेस्टिक और 10 इंटरनेशनल डेस्टिनेशंस है। दोस्तों, आगे इस लिस्ट में नंबर 2 पे है भारत की सबसे पुरानी एयरलाइन air India. इस एयरलाइन की शुरुआत JRD Tata ने 1932 में की थी, लेकिन वर्ल्ड वॉर 2 के खत्म होने के बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इस एयरलाइन के सारे स्टेक परचेस कर लिए। यह एयरलाइन इस लिस्ट में 18.6% मार्केट शेयर के साथ दूसरे नंबर पर है। हालांकि इस एयरलाइन के पास डोमेस्टिक मार्केट शेयर कम है, लेकिन इंटरनेशनल मार्केट शेयर के मामले में यह एयरलाइन भारत में सबसे ऊपर है। बता दें, यह एयरलाइन 45 इंटरनेशनल और 57 डोमेस्टिक डेस्टिनेशन सर्व करती है। और इस लिस्ट में नंबर 1 पे है इंडिगो एयरलाइंस। इंडिगो एयरलाइंस की शुरुआत राहुल भाटिया और राकेश गंगवाल द्वारा 2006 में हुई थी, लेकिन आज 2020 में यह एयरलाइन पैसेंजर ट्रैफिक और फ्लीट साइज के मामले में भारत की सबसे बड़ी और एशिया की छठी सबसे बड़ी एयरलाइन सर्विस प्रोवाइडर है। इस एयरलाइन के पास India का 47.5% मार्केट शेयर है और यह एयरलाइन 87 डेस्टिनेशंस पर जाती है, जिसमें से 63 डोमेस्टिक और 24 इंटरनेशनल डेस्टिनेशन शामिल है।
बता दें, इस लिस्ट में पिछले साल तक जेट एयरवेज एयरलाइन भी शामिल थी, लेकिन जेट एयरवेज ने अप्रैल 2019 में फंडिंग ना मिलने के कारण अपने फ्लाइट्स ऑपरेशन पूरी तरह से बंद कर दिए हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप हमारे चैनल Placify पे नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहे। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में। हमारा यह वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।